Hello everyone, I hope you all are fine. आज हम Reproduction चैप्टर स्टार्ट करते हैं। Reproduction पढ़ने से पहले थोड़ा सा हम पीछे लाइफ प्रोसेस में चलते हैं और देखते हैं कि वहाँ लाइफ प्रोसेस में हमने क्या पढ़ा था और कैसे लाइफ प्रोसेस को Reproduction से कनेक्ट करते हैं। हम देखते हैं कैसे उसको कनेक्ट करते हैं। याद करो मैंने आपको बताया था लाइफ प्रोसेस में कि what is the life process. Life process वो फंक्शंस जो हम खुद को जिंदा रखने के लिए परफॉर्म करते हैं, हम उन फंक्शन को बेसिक फंक्शन कहते हैं या उन प्रोसेस को हम बेसिक फंक्शन कहते हैं। The process which is performed by the organism to keep themselves alive. वो प्रोसेस जो ऑर्गेनिज्म खुद को जिंदा रखने के लिए परफॉर्म करते हैं, हम उसको बेसिक फंक्शन कहते हैं। तो हम बहुत सारे ऐसे प्रोसेस करते हैं जो हम खुद को जिंदा रखने के लिए करते हैं। जैसे हम मूवमेंट करते हैं, डायरेक्टली या इनडायरेक्टली हम देखें तो हम सिर्फ दो चीजों के लिए ही मूव करते हैं, मूवमेंट करते हैं, एक तो फूड के लिए और दूसरा फेवरेबल कंडीशन के लिए। जैसे अगर कोई पढ़ने जाता है, स्कूल जाता है, कॉलेज जाता है, तो इनडायरेक्टली वो दो चीजों के लिए जाता है, फूड और फेवरेबल कंडीशन। क्यों? अगर वो एजुकेशन लेगा, अच्छा एजुकेशन लेगा तो अच्छा जॉब करेगा, अगर अच्छा जॉब करेगा तो उसकी इनकम अच्छी होगी, देन वो अच्छा डाइटिंग लेगा और एक लंबे समय तक जिंदा रह पाएगा, सरवाइव कर पाएगा। तो देखा जाए तो हम मूवमेंट करते हैं सिर्फ दो चीजों के लिए, एक तो फूड और दूसरा फेवरेबल कंडीशन। अब जैसे मैं न्यूट्रिशन करता हूं, न्यूट्रिशन है क्या? The intake of food and utilising them, that is called nutrition. Food को लेना और उसे यूटिलाइज करना एनर्जी प्रोड्यूस करने के लिए, और, और उस एनर्जी को यूज करते हैं हम अपने सारे फंक्शन को परफॉर्म करने के लिए। तो इसका मतलब हम न्यूट्रिशन करते हैं खुद को जिंदा रखने के लिए, हम रिस्पायरेशन करते हैं खुद को जिंदा रखने के लिए, हम कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन करते हैं खुद को जिंदा रखने के लिए, हम Reproduction करते हैं ताकि हमारा जनरेशन चलता रहे। इन सारे बेसिक फंक्शन को हम खुद को जिंदा रखने के लिए करते हैं, ठीक है। अब इन सारे बेसिक फंक्शन को हम कलेक्टिवली लाइफ प्रोसेस कहते हैं। अगेन मैंने कहा वो प्रोसेस जो हम खुद को जिंदा रखने के लिए, खुद को अलाइव रखने के लिए परफॉर्म करते हैं, हम उसको बेसिक फंक्शन कहते हैं। हम बहुत सारे बेसिक फंक्शन परफॉर्म करते हैं खुद को अलाइव रखने के लिए, उन सारे बेसिक फंक्शन को कलेक्टिवली लाइफ प्रोसेसेस कहते हैं। इसी लाइफ प्रोसेस का एक पार्ट है Reproduction और दूसरा हिस्सा है लाइफ स्पैन या लाइफ साइकिल। बड़ा ध्यान से समझिएगा, क्योंकि मैंने कहा लाइफ प्रोसेस का ये दो बड़े यूनिक प्रोसेस है, बड़े यूनिक बेसिक फंक्शन है, Reproduction और लाइफ स्पैन। लाइफ स्पैन क्या है? It is the time period from birth to the death.
जन्म से लेकर मृत्यु तक का, डेथ तक का जो टाइम पीरियड होता है हम उसे लाइफ स्पैन कहते हैं या फिर लाइफ साइकिल कहते हैं। Every organism has a definite life cycle and all living organism follow that life cycle. Her organism की अपनी एक निश्चित लाइफ साइकिल होती है और उसी लाइफ साइकिल को वो फॉलो करता है। जैसे हर कोई जन्म लेगा, जन्म लेने के बाद हर कोई बड़ा होगा, बड़ा होने के बाद हर कोई Reproduction करेगा अपने जैसे संतान को, अपने जैसे ऑर्गेनिज्म को प्रोड्यूस करने के लिए। फिर वो ओल्ड होगा, बुढ़ा होगा and at last they have to die. That is the end of life span या end of life cycle. Every organism follow this definite life cycle. Her organism इसी लाइफ साइकिल को फॉलो करता है। पहले वो जन्म लेगा, then वो ग्रोथ करेगा, then वो Reproduction करेगा अपने जैसे ऑर्गेनिज्म को प्रोड्यूस करने के लिए, then वो ओल्ड होगा और एट लास्ट वो मरना पड़ेगा, एट लास्ट वो मरेगा। इसका मतलब यह है कि लाइफ साइकिल का जो एंड है that is the death. It means all organism has to die at the last. Her organism को अंत में मरना ही पड़ेगा, because life cycle का तो अंत ही मृत्यु है, डेथ है। अगर लाइफ साइकिल है, अगर कोई लिविंग है तो इसका मतलब है कि उसकी लाइफ साइकिल होगी, और अगर उसकी लाइफ साइकिल नहीं है तो इसका मतलब वो लिविंग नहीं हो सकता। जैसे अगर ये बोर्ड है, इसकी कोई लाइफ साइकिल नहीं है, ना ये जन्म लेगा, ना ये ग्रोथ करेगा, ना एडल्ट होगा, ना Reproduction कर सकता है, ना ये ओल्ड होगा, मतलब इसकी कोई लाइफ साइकिल ही नहीं है। अगर लाइफ साइकिल नहीं है तो इसका मतलब ये लिविंग नहीं है, क्योंकि अगर लिविंग है तो उसकी लाइफ साइकिल होगी। अच्छा ठीक है, अगर लाइफ साइकिल है लिविंग की तो इसका मतलब है कि वो अंत में मरेगा। और अगर सारे ऑर्गेनिज्म मरते गए, क्योंकि मरेंगे तो है ही, मरेंगे तो एक कंडीशन ऐसी आएगी कि इस अर्थ पर से लाइफ खत्म हो जाएगा, because all living organism have to die at the last. मरना पड़ेगा सबको, क्योंकि हर किसी की अपनी लाइफ साइकिल है और लाइफ साइकिल का अंत मृत्यु है। तो इसका मतलब एक कंडीशन ऐसी आएगी कि हर ऑर्गेनिज्म मरेगा, और अगर हर ऑर्गेनिज्म, हर ऑर्गेनिज्म मरता जाएगा तो इस अर्थ पर से लाइफ खत्म हो जाएगी। बट ऐसा हो नहीं रहा है। क्यों? क्योंकि नेचर ने हमें एक बड़ा यूनिक बेसिक फंक्शन दे रखा है जिसे हम Reproduction कहते हैं, और वो Reproduction इस अर्थ पर लाइफ की कंटिन्यूटी बनाए रखा है। हर ऑर्गेनिज्म अपनी लाइफ साइकिल में अपने जैसे ऑर्गेनिज्म को प्रोड्यूस करता है ताकि उसका जनरेशन चलता रहे, और इसी Reproduction की वजह से इस अर्थ पर लाइफ की कंटिन्यूटी बनी रहे। तो हमने लाइफ प्रोसेस को Reproduction से थोड़ा सा कनेक्ट किया कि कैसे लाइफ प्रोसेस हमारे Reproduction से कनेक्टेड है। अब आते हैं थोड़ा सा देखते हैं कि इसका मतलब Reproduction है क्या। ये तो बात समझ में आ गई कि Reproduction की वजह से इस अर्थ पर लाइफ की कंटिन्यूटी बनी हुई है, अदरवाइज लाइफ खत्म हो जाती, क्योंकि हर Organism की अपनी लाइफ साइकिल है और लाइफ साइकिल का अंत है डेथ। तो देखते हैं जरा सा Reproduction है क्या, क्योंकि हमारा चैप्टर यही Reproduction है। तो हम पहले देखें now what is the Reproduction, क्या है Reproduction, जरूरत क्या है, what is the need of Reproduction, इस Reproduction की जरूरत क्या है, क्यों Organism रिप्रोड्यूस करता है, बात करते हैं अभी। पहले देखें what is Reproduction. Parent body का अपने जैसे Organism को प्रोड्यूस करना, पेरेंट बॉडी का, मां-बाप का अपने जैसे संतान को जन्म देना ही Reproduction कहलाता है। It means the production of new organism by the parent body. Parent body से एक नए Organism का प्रोड्यूस होना, जन्म लेना ही क्या कहलाता है, Reproduction कहलाता है। Now what is the need of Reproduction, Reproduction की जरूरत क्या है? मैंने भी थोड़ी देर पहले बात की थी, हर Organism एक डेफिनेट लाइफ साइकिल को फॉलो करता है, एक निश्चित लाइफ साइकिल को फॉलो करता है और लाइफ साइकिल का अंत है मृत्यु। इसका मतलब ये Reproduction इस अर्थ पर लाइफ की कंटिन्यूटी बनाता है। Reproduction maintain the continuity of life on the earth. Second, her Organism अपने जनरेशन को चला रहा है बाय द Reproduction. Reproduction की मदद से। It means Reproduction help in the continuation of generation of a species और Organism. Reproduction हर Organism या हर स्पीसीज के जनरेशन को कंटिन्यू बनाया हुआ है, ठीक है। Reproduction की वजह से वेरिएशन कॉज होता है। Now what is the variation, देखते हैं। हमने बात किया Reproduction की वजह से इस अर्थ पर लाइफ की कंटिन्यूटी बनी हुई है। Reproduction की वजह से हर Organism, हर स्पीसीज, हर प्रजाति अपने वंश को चला रहा है। और तीसरा मैंने कहा Reproduction वेरिएशन कॉज करता है। क्या कॉज करता है? वेरिएशन कॉज करता है। तो देखते हैं, नीड की बात कर रहे हैं तो देखते हैं कि वो क्या है Reproduction का नीड, जरूरत क्या है। हमने पहली चीज आपको बताई, पहली बात बताई, क्या बताया? Continuity of life. Continuity of life में हेल्प कर रहा है। दूसरा, help in the continuation of generation.
हर ऑर्गेनिज्म के जनरेशन के कंटिन्यूएशन में हेल्प कर रहा है। नेक्स्ट हमने कहा वेरिएशन कॉज करता है, कॉज वेरिएशन, वेरिएशन भी कॉज करेगा। अभी बात करते हैं इस वेरिएशन के बारे में कि क्या है variation. Reproduction cause evolution, reproduction की वजह से evolution भी होता है, evolution होता है। बात करेंगे भी evolution क्या है। Reproduction की वजह से बायोडाइवर्सिटी होती है। बात करेंगे अभी सबके बारे में कि क्या है बायोडाइवर्सिटी। Reproduction की वजह से जेनेटिक म्यूटेशन कॉज होता है। Reproduction जेनेटिक म्यूटेशन भी करता है, it cause genetic mutation. हम इन टर्म्स के बारे में बात करेंगे कि क्या है वेरिएशन, क्या है evolution, क्या है बायोडाइवर्सिटी और कैसे कॉज करता है ये जेनेटिक म्यूटेशन। पहले बात कर लेते हैं वेरिएशन के बारे में कि नो what is the variation. हर भाई बहन एक ही मां बाप के दो संतान, आप अपने भाई बहन के बीच में देख सकते हैं, किसी की हाइट ज्यादा होती है तो किसी की हाइट कम होती है। कोई किसी के बॉडी का जो कलर होता है, स्किन का जो कलर होता है वो फेयर होता है और किसी की स्किन का कलर डल होता है। कोई गोरा है तो थोड़ा सा कोई किसी की स्किन या बॉडी का कलर थोड़ा सा डल होता है, सांवला होता है। किसी का ईयरलोब बड़ा तो किसी का ईयरलोब छोटा होता है। किसी के आईज का कलर ब्राउन होता है तो किसी के आईज का कलर ब्लू होता है। हम ऐसे वेरिएशन मतलब ऐसे डिफरेंस अपने भाई बहन के बीच में देख सकते हैं, जबकि हम सभी एक ही मां बाप के बच्चे हैं, हम दोनों एक पेरेंट्स के ऑफस्प्रिंग हैं, सेम पेरेंट्स के ऑफस्प्रिंग हैं। आप अपने सगे भाई बहन के बीच देख सकते हैं ये डिफरेंस। एक ही मां बाप के दो संतानों के बीच करेक्टर में जो डिफरेंस होता है उसी डिफरेंस को कहते हैं हम variation. The difference in character between the two offspring of same parent. एक ही मां बाप के दो संतानों के बीच करेक्टर में जो डिफरेंस होता है हम उसको वेरिएशन कहते हैं। हमने कहा ना, आप अपने सगे बहन के बीच या भाई में देख सकते हैं वेरिएशन, डिफरेंस देख सकते हैं। हो सकता है आपका भाई गोरा हो और आपकी बॉडी का कलर थोड़ा सा डल हो, हो सकता है उसकी हाइट ज्यादा हो और आपकी हाइट कम हो। क्यों ये डिफरेंस क्यों आया? What is the cause of this difference, what is the cause of this variation? ये वेरिएशन किस वजह से आया, बात करेंगे अभी आगे। लेकिन ये जो डिफरेंस है, इसी डिफरेंस को, करेक्टर में जो डिफरेंस आया, इसी डिफरेंस को हम वेरिएशन कहेंगे। तो I hope clear हो गया होगा, वेरिएशन कुछ नहीं है, एक ही पेरेंट के दो ऑफस्प्रिंग के बीच करेक्टर में जो डिफरेंस होता है that is variation. और वही क्या है, वेरिएशन है। नाउ बात करते हैं कि वेरिएशन का कारण क्या है, क्यों हुआ ये वेरिएशन, डिफरेंस क्यों आया। Variation is possible in sexual reproduction. ये जो वेरिएशन होता है ये सेक्सुअल Reproduction में ही पॉसिबल होता है। एसेक्सुअल में ये कुछ सर्टेन कंडीशन में पॉसिबल होता है, कुछ एक्सट्रीम कंडीशन में पॉसिबल होता है, जैसे एक्सट्रीम टेम्परेचर पड़ जाए, कोई केमिकल पड़ जाए, कोई रेडिएशन पड़ जाए, बट अगर उस सर्टेन कंडीशन को हटा दिया जाए तो एसेक्सुअल Reproduction में ऐसे डिफरेंसेस देखने को नहीं मिलते, ये वेरिएशन देखने को, देखने को नहीं मिलता। तो इसका मतलब हम कह सकते हैं कि एसेक्सुअल Reproduction में वेरिएशन नहीं होता है, अगर होगा भी तो किसी सर्टेन कंडीशन में, किसी एक्सट्रीम कंडीशन में होगा। बट सेक्सुअल Reproduction में आपको वेरिएशन देखने को मिलेगा। जनरली सामान्यतः वेरिएशन आपको अपने भाई बहन के बीच में देखने को मिल जाएगा। तो क्या है कारण इस वेरिएशन का? सेक्सुअल Reproduction में वेरिएशन होता है, क्यों होता है? क्योंकि सेक्सुअल Reproduction में दो पेरेंट बॉडी इन्वॉल्व होते हैं, मेल और फीमेल। मेल से मेल गैमेट आएगा और फीमेल से फीमेल गैमेट आएगा। सपोज that ये male and this is the female, हमने कहा ये male and this is the female. अब मेल से, एक सेकेंड थोड़ा सा हम कलर चेंज कर लें, हमने कहा ये मेल से सपोज आप इसे कार्टून समझ सकते हैं, हमने कहा ये मेल है और ये फीमेल। अब मेल से मेल गैमेट स्पर्म और फीमेल से फीमेल गैमेट जिसे हम एग कहते हैं। मेल से मेल गैमेट प्रोड्यूस होगा और फीमेल से फीमेल गैमेट जिसे हम एग कहते हैं वो प्रोड्यूस करता है। गैमेट में पेरेंट का, पेरेंट बॉडी का या पेरेंट का 50% जेनेटिक मटेरियल आता है, 50% करेक्टर आता है। मतलब इस मेल में जो भी करेक्टर होगा उस करेक्टर का 50% मेल गैमेट में आएगा, इस फीमेल का 50% जेनेटिक मटेरियल फीमेल गैमेट में आएगा। अब ये दोनों फ्यूज करेंगे और फ्यूज करने पर जाइगोट बनाएँगे। सपोज that ये दोनों फ्यूज कर लिए, ये दोनों फ्यूज करेंगे और फ्यूज करने के बाद क्या बनाएँगे, ये दोनों फ्यूज करने के बाद एक सिंगल सेल बनाएँगे और Two N and single cell, zygote, जिसे हम क्या कहेंगे, जाइगोट कहेंगे। अब ये जाइगोट डेवलप करेगा, एम्ब्रियो बनाएगा, वो एम्ब्रियो डेवलप करके फीटस बनाएगा और एक नए ऑफस्प्रिंग को प्रोड्यूस करेगा, एक नए ऑफस्प्रिंग को जन्म देगा। आप देखें ये जो जाइगोट बना, ये zygote that, that is formed by the fusion of male gamete and female gamete, ये मेल और फीमेल गैमेट से बना और इस मेल फीमेल गैमेट में क्या है, 50% मेल के करेक्टर हैं और 50% फीमेल के करेक्टर हैं। ये करेक्टर जब फ्यूज करेंगे तो जीन का इंटरमिक्सिंग होगा, जीन आपस में मिलेंगे और रिकॉम्बिनेट करेंगे। उसी जीन के इंटरमिक्सिंग के समय डिफरेंस आ जाता है और उसी डिफरेंस को हम वेरिएशन कहते हैं। Again listen, variation sexual reproduction में पॉसिबल है, क्यों? क्योंकि सेक्सुअल में दो पेरेंट बॉडी इन्वॉल्व होते हैं, एक मेल और दूसरा female. Male male gamete produce करता है और फीमेल फीमेल गैमेट प्रोड्यूस करता है। दोनों फ्यूज करेंगे, दोनों गैमेट के फ्यूजन के समय जाइगोट बनेगा और जाइगोट के अंदर जीन की इंटरमिक्सिंग होगी, जीन की मिलावट होगी, इंटरमिक्स करेगा। उसी जीन के इंटरमिक्सिंग के समय करेक्टर में थोड़ी बहुत डिफरेंस आ ही जाती है, क्योंकि अगर आप जब दो चीजों को मिलाएँगे तो थोड़ा बहुत डिफरेंस तो आ ही जाता है। तो जीन के इंटरमिक्सिंग के कारण करेक्टर में जो डिफरेंस प्रोड्यूस होता है ऑफस्प्रिंग में, हम उसी डिफरेंस को कहते हैं वेरिएशन। ओके, अब सपोज that ये वेरिएशन हमारे ऑफस्प्रिंग में हुआ, अब उसका जो जनरेशन आया, उसके जो ऑफस्प्रिंग हुए, उसमें वो वेरिएशन, जब भी मैं वेरिएशन की बात करूँगा तो आपके दिमाग में ये बात नॉक करनी चाहिए कि मैं डिफरेंस इन करेक्टर की बात कर रहा, करेक्टर में जो अंतर है मैं उसकी बात कर रहा हूँ। सपोज that हमारे ऑफस्प्रिंग में वेरिएशन हुआ, मतलब करेक्टर में एक, एक अलग टाइप का करेक्टर डेवलप हो गया, डिफरेंट करेक्टर। अब वो डिफरेंस इन करेक्टर, वो जो वेरिएशन है वो उसके जनरेशन में, उसके ऑफस्प्रिंग में थोड़ा सा और डेवलप हो गया, फिर उसका जो ऑफस्प्रिंग हुआ उसमें वो वेरिएशन और ज्यादा हो गया, फिर one by one generation by generation ये वेरिएशन अगर बढ़ता चला जाए, मतलब करेक्टर में जो डिफरेंस है वो अगर बढ़ता चला जाए तो हजारों साल बाद सपोज that ये वेरिएशन इतना बढ़ जाता है, करेक्टर में जो डिफरेंस है इतना बढ़ जाता है कि एक नई वैरायटी की ऑर्गेनिज्म का ही डेवलपमेंट हो जाता है और हम उसी को कहते हैं evolution हो गया। इसका मतलब as the variation, as the concentration of variation increased generation by generation, variation की मात्रा जैसे जैसे जनरेशन बाय जनरेशन बढ़ता है, करेक्टर में डिफरेंस भी वैसे वैसे जनरेशन बाय जनरेशन बढ़ता चला जाता है और हजारों साल बाद ये करेक्टर, ये वेरिएशन इतना बढ़ जाता है कि एक नए वैरायटी के ऑर्गेनिज्म को डेवलप कर देता है और हम कहते हैं उसी को evolution. इसका मतलब the result of variation is the evolution. देखिए कनेक्ट करिएगा एक दूसरे से, मैंने कहा वेरिएशन की वजह से ही evolution हो गया, क्यों?
Because as the concentration of variation increased generation by generation, the difference in character also increased generation by generation, which produce a new variety of organism over thousands of years. हजारों साल बाद यही वेरिएशन जब बहुत ज्यादा बढ़ जाएगा तो एक नए वैरायटी के ऑर्गेनिज्म को डेवलप कर देगा और हम उसको कहेंगे evolution हो गया। इसका मतलब evolution is the result of variation, या evolution, या हम कह सकते हैं variation is the cause of evolution. Evolution का कारण वेरिएशन है, जो मैंने अभी एक्सप्लेन किया कि कैसे evolution हुआ वेरिएशन की वजह से। अब थोड़ा सा एक लाइन डिफाइन करते हैं कि evolution एक्चुअली में है क्या। कुछ नहीं है, the development of new variety of organism by a parent body over thousands of year. किसी पेरेंट बॉडी से हजारों साल बाद या किसी एंसेस्टर से या किसी ऑर्गेनिज्म से हजारों साल बाद, लाखों साल बाद एक नए वैरायटी के ऑर्गेनिज्म का डेवलपमेंट हो जाना, that is called evolution. एक लाइन में आप डिफाइन करेंगे, the development of new variety of organism by a parent body over thousands of year. हजारों साल बाद किसी पेरेंट बॉडी से एक नए वैरायटी के ऑर्गेनिज्म का डेवलपमेंट होना, that is called evolution. Evolution is a sequential process. ये स्टेप बाय स्टेप होता है, सीक्वेंस में होता है, मतलब बहुत लंबा समय होता है ये। It will take a long time, बहुत लंबा समय लेगा और ये सीक्वेंशियल प्रोसेस है, ये तुरंत इंस्टेंट नए वैरायटी के ऑर्गेनिज्म को प्रोड्यूस नहीं करता। रिमेंबर it, आप याद रखेंगे इसको। अब evolution समझ में आ गया, वेरिएशन समझ में आ गया। जरा देखते हैं कि कैसे reproduction बायोडाइवर्सिटी कॉज करेगा। देखिए मैंने कहा था reproduction की वजह से लाइफ की कंटिन्यूटी बनी हुई है। Reproduction की वजह से हर ऑर्गेनिज्म अपने जनरेशन को कंटिन्यू बनाया है, अपने जनरेशन को चला रहा है। Reproduction की वजह से वेरिएशन हुआ। वेरिएशन क्या है हमने बात किया, वेरिएशन का कारण क्या था हमने वो भी बात किया, वेरिएशन का रिजल्ट क्या है हमने वो भी बात किया। Evolution क्या है बात किया, evolution हुआ क्यों ये भी हमने बात किया। अब आते हैं बायोडाइवर्सिटी पे। Now what is the biodiversity? बड़े सिंपल लैंग्वेज में हम इसको कहते हैं the variety of organism is called biodiversity. अलग-अलग वैरायटी के ऑर्गेनिज्म को ही बायोडाइवर्सिटी कहते हैं। जैसे देख लें आप, इस अर्थ पे बहुत सारे वैरायटी के ऑर्गेनिज्म है, ह्यूमन है, कैट है, डॉग है, रैट है, बफेलो है, मतलब लाखों वैरायटी के ऑर्गेनिज्म है। इसी वैरायटी को तो हम बायोडाइवर्सिटी कहते हैं। मतलब the the variety of organism is called biodiversity. अब ये बायोडाइवर्सिटी हुआ कैसे, कनेक्ट करते हैं तीनों को।
वेरिएशन को evolution और evolution को बायोडाइवर्सिटी। हमने कहा जैसे जैसे वेरिएशन जनरेशन बाय जनरेशन बढ़ेगा और जब वेरिएशन की मात्रा बहुत ज्यादा बढ़ जाएगी तो एक नए वैरायटी के ऑर्गेनिज्म का डेवलपमेंट होगा और हम कहेंगे evolution हो गया। सपोज that अगर हर ऑर्गेनिज्म में ये वेरिएशन हो, अगर ये वेरिएशन लगातार कंटिन्यू होता जाए और अलग-अलग वैरायटी के ऑर्गेनिज्म प्रोड्यूस होते जाएं, अलग-अलग वैरायटी के ऑर्गेनिज्म का डेवलपमेंट होता जाए, तो इसका मतलब क्या है, अलग-अलग वैरायटी के ऑर्गेनिज्म बनते चले जाएंगे और बायोडाइवर्सिटी कॉज हो जाएगा। इसका मतलब वैरायटी ऑफ organism increase हो रहे हैं, किसकी वजह से? वेरिएशन की वजह से। क्योंकि वेरिएशन की वजह से evolution हुआ, एक नए वैरायटी के ऑर्गेनिज्म का डेवलपमेंट हुआ, और अगर नए वैरायटी के ऑर्गेनिज्म का डेवलपमेंट हो रहा है तो इसका मतलब है कि बायोडाइवर्सिटी हो रहा है, क्योंकि variety, new variety of organism produce हो रहा है। अब बात करते हैं जेनेटिक म्यूटेशन की। ओके, Reproduction की वजह से जेनेटिक म्यूटेशन भी कॉज होता है। कैसे होगा? अगर जीन में, वैसे म्यूटेशन है क्या, किसी पेरेंट बॉडी से इंस्टेंट एक नए वैरायटी के ऑर्गेनिज्म का डेवलपमेंट हो जाए तो हम इसको म्यूटेशन कहते हैं। मेरी बात समझिएगा, evolution एक सीक्वेंशियल प्रोसेस है। Evolution में भी नए वैरायटी के ऑर्गेनिज्म का डेवलपमेंट हुआ था, but it will take a long time, ये एक लंबा समय लेगा, ये एक सीक्वेंशियल प्रोसेस है। म्यूटेशन में थोड़ा सा अलग है, इसमें भी नए वैरायटी के ऑर्गेनिज्म का डेवलपमेंट होगा, बट मतलब तुरंत एक ही जनरेशन में हो जाएगा, इंस्टेंट होगा। तो म्यूटेशन कुछ नहीं है, किसी पेरेंट बॉडी से एक नए वैरायटी के ऑर्गेनिज्म का प्रोड्यूस होना, जन्म ले लेना, that is called mutation. Gene में परिवर्तन की वजह से एक नए वैरायटी के ऑर्गेनिज्म का डेवलपमेंट होना, नहीं डेवलपमेंट वर्ड यूज नहीं करेंगे, एक नए वैरायटी के ऑर्गेनिज्म का प्रोड्यूस होना, that is called genetic mutation. Again listen, gene में परिवर्तन होने की वजह से, जीन के कॉम्बिनेशन, जेनेटिक कॉम्बिनेशन में परिवर्तन होने की वजह से एक नए वैरायटी के ऑर्गेनिज्म का प्रोड्यूस होना, that is called genetic mutation. फिर से म्यूटेशन कुछ नहीं है, किसी पेरेंट से एक नए वैरायटी के ऑर्गेनिज्म का प्रोड्यूस होना जाना, जन्म ले लेना ही क्या कहलाता है, म्यूटेशन कहलाता है। ये इंस्टेंट प्रोसेस होता है, विद इन अ जनरेशन एक नए वैरायटी के ऑर्गेनिज्म का डेवलपमेंट हो जाता है। ओके, अगली क्लास जब हमारी होगी तो नेक्स्ट वीडियो में हम बात करेंगे टाइप ऑफ Reproduction के बारे में कि Reproduction कितने टाइप का होता है और उनके भी टाइप्स के बारे में हम बात करेंगे। Okay, thank you.